हाय फ्रेंड्स, NeetakiRasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए pyajbesankisabji लेकर आए हैं। जब हमारे यहाँ पे कोई सब्जी नहीं होती है तो हमें समझ नहीं आता है कि अब क्या सब्जी बनाया जाए। तो प्याज तो सभी के यहाँ रखे होते हैं और बेसन भी रहता है, तो चलिए इससे सब्जी बनाते हैं। इसके लिए हमने कढ़ाई ले लिया है, इसमें दो टेबल स्पून ऑयल डाल दिया। ऑयल गर्म हो गया है, अब हम इसमें जीरा डाल देते हैं। एक टीस्पून जीरा डाल दिया है और एक टीस्पून राई डाल दिया है। इसे हम गर्म होने देते हैं और उसके बाद में ये लहसुन डाल देंगे। दो टीस्पून हमने लहसुन डाल दिया है बारीक बारीक कट करके, या तो आप उसे कुचल के डाल दीजिए। और ये हमने तीन बड़े साइज़ के प्याज लिया है, क्योंकि प्याज ज़्यादा चाहिए होते हैं, इसी की सब्जी बनना है। और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, थोड़े पका लेना है इसे। हरी मिर्च डाल देते हैं, तीन से चार हमने बारीक कट करके हरी मिर्च डाल दिया है, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। आप देखते जाइए कि कितनी बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। देखिए प्याज भी थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं, हमें इसे बहुत लाल नहीं करना है। देखिए पिंक हो गए हैं प्याज। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे और मसाले डाल देते हैं। यह हम आधा टीस्पून हल्दी डाल दिया है और एक टीस्पून इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और मिक्स कर लेते हैं। अभी धनिया पाउडर और गरम मसाला डालना है। दो टीस्पून हमने धनिया पाउडर डाल दिया और एक टीस्पून गरम मसाला डाल देंगे। इस तरह की आप सब्जी बनाइए, बहुत ही फटाफट सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। बस 10 मिनट लगता है, 10 से 15 मिनट सब्जी बनाने के लिए। और ये हमने दो बड़े साइज़ के टमाटर ले लिया है। अगर आपके पास टमाटर नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। टमाटरों को सॉफ्ट होते तक पका लेंगे। इसमें हम नमक डाल देते हैं। एक टीस्पून हमने नमक डाल दिया है और इसे भी अच्छी तरह से पका लेंगे। देखिए टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें बेसन डालेंगे। ये हमने आधा कप बेसन लिया है। आप क्वांटिटी इतनी रखिए, अगर आप ज़्यादा बेसन डाल देंगे तो उतना अच्छा स्वाद नहीं आएगा, इसीलिए आप आधा कटोरी या आधा हमने कप लिया है, ये बेसन डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम ढककर पकने देंगे।
इसे 10 मिनट के लिए पकने देते हैं। भाप में पक जाता है बेसन। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है तो आप थोड़ा दो से तीन टेबल स्पून पानी के छींटे दे सकते हैं। देखिए 10 मिनट हो गया है, हमने बीच बीच में चम्मच चला चला के इसे पका लिया है। 10 मिनट में, आठ से 10 मिनट में बेसन पककर तैयार हो जाता है। और आप देखिए कितने जल्दी हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। हरा धनिया डाल देते हैं। इस तरह से आप झटपट सब्जी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास में कोई ऑप्शन नहीं है सब्जी बनाने का, कोई सब्जी है नहीं, तो आप इस तरह की सब्जी बनाइए और पूड़ी, पराठे, रोटी के साथ में, चावल के साथ में सर्व कीजिए। दाल चावल के साथ में ये सब्जी तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इस तरह की आप झटपट सब्जी ज़रूर बनाइए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।